Gauze का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Gauze का कई तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो कोई जालीदार कपड़े की पट्टी होती है या महीन रेशमी कपड़ा होता है या बिल्कुल महीन तार की जाली या महीन कपड़ा होता है तो उसको Gauze कहा जाता है। इसके अलावा धुंध को भी Gauze कह सकते हैं। तो जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि नर्स ने घाव को जालीदार कपड़े की पट्टी से लपेट दिया तो आप कह सकते हैं the nurse wrapped the wound with gauze. या अगर आप ये कहना चाहें कि वह छोटी मोटी चोट और खरोंचों को साफ करने के लिए महीन कपड़े का उपयोग करती है तो आप कह सकते हैं she uses gauze pads to clean minor cuts and scrapes.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।